तो गाइज जैसा कि आप लोग देख सकते हैं देखें ये सब मचली को बोला जाता है इच्छना मचली और ये सब बहुत महँगा हाई एबरीवान वेलकम बैक तू माई व्लोग तो आता करती हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होगे और अच्छे होने भी चाहिए तो गा नाम है हाईजेनिक फिस मार्केट और ये मार्केट आपका राची स्टेशन से लगवक नौ से दस किलमेटर इतना दूर पड़ता है ये आपका धुर्वा के रोच की तरफ पड़ता है तो आज मैं यही पर आई हूं और आप लोगों को इस वीडियो के माध्यां से ये जो म मिलेगा और बहुत कुछ देखने को मिलेगा तो चलिए दिना देर किये जे वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह रहा राची का सबसे बड़ा फिस मार्केट जिसका नाम है हाईजेनिक फिस मार्केट और यहीं पर देखिए यह जो जाल जैसा बनावा है इसी के अंदर लगत है को इसे ढ़िए जहीं का चले है क्योंकि देखाने हें तो जैसे अप लोगों को पुरां देख सकते हैं इसको बोल जाता है यहां पर देखिए पूरा एकडम लगा हुआ है यहां पर पूरा मचली लगा हुआ है यह देखिए हर तरह का यहां पर आप लोगों को मचली मिल जाएगा यहां देखिए पूरा हर्ला हो रहा है जैसा कि आप लग सकते हैं यह देखिए पूरा एकडम यहां पर मचली लगा ह तो यहां पे इसी तरह का भीर होता है डेली और यहां पे बहुत ही सस्ता सस्ता आप लोगों को मिल जाएगा है तो यह पुरा अंदर तक लगा हुआ है तो आप लोगों को दिखाते हैं हर मचली का रेट पूछके बताते हैं है तो गाइस जैसा कि आप लुग देख सकते हैं डेखें कि यह सब मचली को बोला जाता है इचना मचली और यह सब बहुत महंगा आता है आपका 100 रुप्या पाव है और 150 रुप्या पाव इस तरह से यहां पर मिल रहा है और यहां पर देख सकते हैं हर तरह का मचली है सब छोटा छोटा मचली है तो यहां पर छोटा मचली का थोड़ा ज्यादा रेट होता है यह यहाँ पे आप लोगों को बहुत ही अच्छा दामों में मिल जाएगा ताजय ताजा ताजन मछली होता है ये देखिए यहां पे भी डेख सकते हैं प्रुगा एक जम मछली जिंदा और यह सब बताएगा आप लो कॉमेंट में कि यह कौन सा यह फीली है की यह सब जो मचली आप देख रहे हैं यह आपका दो सो रुपया केजी है लेकिन आपको कम दाम में हाँ पर मिल जाएगा एक तो गाइस जैसा कि आप लोग बेख सकते हैं यहां पर देखे पूरा एकदम मचली का ही मार्केट लगा हुआ है और यह राची का सबसे बड़ा फिस मार सबस्केट है यह देखे पूरा एकदम लगा हुआ है यह देखे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं और यहां पर एकदम जिन्दा-जिन्दा मचली होता है यह देखे आप कि आप लोगों को बहुत ही ताजा ताजा मचली मार्केट है यह दाची का सबसे बड़ा फिस मार्केट है और यहां पर आप लोगों को बहुत ही ताजा-ताजा मचली मिल जाएगो यहां पर सुबहा में ही सब कोई नदी से पकड़नें लगते हैं slug Кhu अगर आप लोगों को मचली लेना हो तो इसी मार्केट से बीचेगाаль यहां पर एकदम्री मचली और जेद मचली लता है और यह तो लोग पर यह दिन्यूदी यह जो मचली है यह आपका हाइजियनिक इत्मार्खे सुस्ट है उसकी में बश्लब रखा जाता है और उसके बाद उसको निकाल के सुबा सुबा पेशा जाता है तो अगर आप लोग छे शे से दस के लगबग में आते हैं सुबा सुबा तो आप लोगों को बहुती ताजा-त अगर दस बुचे के बाद से आते हैं तो उसमा ताजा फ्रेस नहीं होता है लेकिन दस तक फ्रेस होता है तो आप लोग फार्मेंट सेक्टन में ज़िए बताइएगा कि आप लोगों को यह मार्केट कैसा लगा तो आज का वीजियो यही तक होता है और अब आप लोग से ल होता है तक है तक होता है